तो क्या हाल चाल है सिक्सर के चाहने वालों, बिगड़ के मतवालों, क्रिकेट के दीवानों। उम्मीद है कि ना आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। आज की इस वीडियो हम जानने वाले हैं इंग्लैंड टूर ऑफ ऑस्ट्रेलिया पहला ओडीआई मुकाबला, जो इन दोनों के बीच में ना पहला ओडीआई मुकाबला खेला जाएगा। कौन सी टीम करेगी बाजी अपने नाम, इंग्लैंड या फिर ऑस्ट्रेलिया? भाई लोग अगर आप ये जानना चाहते हैं ना तो ये जो वीडियो है ना वो आपके लिए। आप सबको पता है, चाहे ऑस्ट्रेलिया की बात कर लें या फिर इंग्लैंड की बात कर लें, ओडीआई की ज़बरदस्त टीम है। तो कौन सी टीम जीतेगी आज का मैच, उसे जानने से पहले ना हम दोनों टीमों का थोड़ा सा हेड टू हेड Records जानते हैं। तो अभी तक इन दोनों के बीच में ना ओडीआई में 152 एक बार आमना सामना हुआ, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया ने 84 चौरासी मैच जीता। इंग्लैंड की बात करें 63 मैच जीता, तीन मैच नो रिजल्ट और दो मैच टाई रहा। अगर हम यहाँ पे देखें तो ऑस्ट्रेलिया कह रहा है ओ बेटे इंग्लैंड ज़्यादा तो हम ही जीते हैं ना। तो ओडीआई में जो ऑस्ट्रेलिया होता है ना वो इंग्लैंड के सामने बढ़िया परफॉर्मेंस करता है। लेकिन लास्ट फाइव मुकाबले के रिजल्ट की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने तीन मैच जीता और इंग्लैंड ने दो मैच जीता। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो बिल्कुल इन्ना सा जो ऑस्ट्रेलिया है वो इंग्लैंड से आगे। लेकिन दोस्तों आगे तो आगे होता है ना, फिर चाहे थोड़ा हो या फिर ज़्यादा। तो आज के मैच में क्या होगा, क्या फिर से ऑस्ट्रेलिया वैसी परफॉर्मेंस दोहराएगा और करेगा हर मैदान फतेह, या फिर इंग्लैंड बोलेगा भाई साहब बहुत हो गया, इस बारी ना हम तैयार हैं पलटवार करने के लिए, पिछली हार का बदला लेने के। चलो यही जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो। अच्छा मेरा चैनल को सब्सक्राइब करोगे? हाँ सही बात है, मैं कौन सा सेलिब्रिटी हूँ, लेकिन फिर भी भाई लोग मैं आपके लिए ना बहुत ही ज़्यादा मेहनत करता हूँ, तो उस मेहनत के बदले चैनल को सब्सक्राइब करना बनता है ना। तो करोगे चैनल को सब्सक्राइब? ओके, बहुत बहुत शुक्रिया आपका चैनल को सब्सक्राइब करने का, लाइक करने का, और साथ में ना टेलीग्राम भी ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप मेरा टेलीग्राम ज्वाइन कर लोगे तो बहुत ही फायदे में रहोगे। आप सोचोगे अच्छा ऐसा क्या है तुम्हारे टेलीग्राम पे, तो ऐसा करते हैं ना, मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, दो चार मैचों में मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आपको खुद समझ में आ जाएगा हाँ यार फायदे तो बहुत हैं, पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, बस एक चीज़ का ध्यान रखना, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा नकली टेलीग्राम चैनल बना लिए गए, तो इधर और उधर कहीं और से टेलीग्राम ज्वाइन नहीं करना, जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो अगर हम इस मैच की बात करें ना तो थर्सडे 17 नवंबर इंडिया टाइम अनुसार एट फिफ्टी आठ बज के पचास मिनट यानी मॉर्निंग से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हो। यह मुकाबला खेला जाएगा एडिलेड ओवल एडिलेड में, जहां पर अभी इंग्लैंड और इंडिया का सेमीफाइनल मैच खेला गया था, तो उसी मैदान पे ये मैच भी होगा ओडीआई का। लेकिन ये ना ओडीआई मैच है, यहाँ के मैदान पे अभी तक ओडीआई के 84 मैच खेले गए, जिसमें से 46 46 मैच में क्या हुआ टारगेट डिफेंड, और 37 मैच में क्या हुआ टारगेट चेज, और एक मैच टाई भी रहा। तो यहाँ के मैदान पे ज़्यादा मैचों में अगर देखें तो टारगेट डिफेंड होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 252 दो सौ बावन रन। टारगेट चेज की बात करें तो भाई साहब 240 से नीचे स्कोर बनेगा, तो आप समझ जाना अपना 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 260 260 प्लस स्कोर बनेगा, तब भी आप समझ जाना कि अब 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 240 से 260 के बीच में स्कोर होगा तो जो मामला होगा ना वो बराबरी का आ जाएगा, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। यहाँ के मैदान पे जो मैच होते हैं ना वो ज़्यादातर मीडियम स्कोरिंग होते हैं। ऐसा क्यों होता है? यहाँ का जो पिच है ना वो ड्राई है, बैटिंग के लिए तो बढ़िया है, लेकिन शुरू में दो चार ओवर या दस ओवर जो तेज़ गेंदबाज है ना उनको थोड़ा बहुत स्विंग मिलता है, एक्स्ट्रा बाउंस भी मिलता है, तो शुरू में विकेट भी गिर जाते हैं एक आता तो और रन भी कम बनते हैं, इसलिए यहाँ पे जो मैच होते हैं ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग मैच होता है। और अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें तो फिफ्टी मीटर से सेवेंटी मीटर की, मतलब जो स्क्वायर बाउंड्री है वो तो थोड़ी छोटी है, लेकिन जो स्ट्रेट बाउंड्री है ना ये भाई साहब बड़ी है। तो इसलिए जो स्पिनर गेंदबाज है ना, जो स्पिनर गेंदबाज थोड़ा सा फ्लाइट करवाते हैं, थोड़ा सा मतलब हवा में डालते हैं, तो उनके सामने जब बैट्समैन चौके छक्के लगाने की कोशिश करता है ना तो विकेट भी दे सकता है। तो इसलिए यहाँ पे थोड़ा बहुत स्पिनर को भी हेल्प मिलता है। लेकिन कंडीशन की बात करें तो बैटिंग कंडीशन है और यहाँ पे जो मैच होते हैं ना थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होते हैं। अगर हम आज के पावर प्ले यानी ट्वेंटी ओवर स्कोर की बात करें, जो पहला बीस ओवर का पावर प्ले होता है तो उसमें 80 से 90 का स्कोर आपको देखने को मिल सकता है। अगर 50 ओवर स्कोर की बात करें तो 240 से 260 के बीच में स्कोर देखने को मिल सकता है। और अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने 52 बावन मैच खेला, जिसमें से 36 36 मैच जीता, बस 16 मैच हारा। ऑस्ट्रेलिया कह रहा है यार जो एडिलेड का मैदान है ना ये तो मुझे बड़ा पसंद है, मैं यहाँ पे मैच वैच नहीं हारता। और इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड यहाँ के मैदान पे सोलह मैच खेला ओडीआई के, बस चार मैच जीता, बारह मैच हार गया। इंग्लैंड कह रहा है यार ये गलत बात है ना, मेरे को ना जो एडिलेड का मैदान है ना ये पसंद नहीं आता। ऑस्ट्रेलिया वर्सेज इंग्लैंड की बात करें तो इन दोनों के बीच में यहाँ के मैदान पे अभी तक आठ बार ओडीआई में आमना सामना हुआ, जिसमें से ऑस्ट्रेलिया ने छह मैच जीता और इंग्लैंड ने बस दो मैच जीता। मतलब ऑस्ट्रेलिया कह रहा है एडिलेड को आई लव यू, वहीं इंग्लैंड की बात करें तो इंग्लैंड कह रहा है आई हेट यू, निकल यार, कोई मैदान है, मैं यहाँ पे मैचेस नहीं जीतता। तो आंकड़ों की माने तो एडिलेड के मैदान पे जो ऑस्ट्रेलिया होता है वो बढ़िया परफॉर्मेंस करता है, लेकिन आपको पता ना जो आंकड़े होते हैं चकनाचूर हो जाते हैं, टूट जाते हैं नए Records बनने के लिए। तो करंट परफॉर्मेंस के हिसाब से जो टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी वो जीतेगी आज का मैच। तो चलो जानते हैं कौन सी टीम आज के मैच में यहाँ के मैदान पे बढ़िया परफॉर्मेंस कर पाएगी। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया की। अगर हम इनकी Playing XI की बात करें तो डेविड वार्नर ओपनिंग करते आएंगे, इनका जो जोड़ीदार है एरोन फिंच वो नहीं है, तो उनकी जगह पे मे बी मिशेल मार्श यहाँ पे ओपन करते नजर आ सकते हैं। तीसरे नंबर पर स्टीवन स्मिथ, चौथे नंबर पर मार्नस लबुचेंज, पांचवें नंबर पर आपको ग्लेन मैक्सवेल खेलते नजर आएंगे, छठवें नंबर पर मार्कस स्टोनिस, सातवें नंबर पर एलेक्स कैरी, आठवें नंबर पर पैट कमिंस कप्तान, नौवें नंबर पर मिशेल स्टार्क, दसवें नंबर पर एडम जंपा और ग्यारहवें नंबर पर जोश हेजलवुड। अगर हम यहाँ पे देखें जो इनकी टी ट्वेंटी की टीम है ना कुछ वैसी दिख रही है। अगर डेविड वार्नर की बात करें तो ओडीआई में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करते हैं, मिशेल मार्श की बात करें तो ओडीआई में बढ़िया परफॉर्मेंस करते हैं, और स्टीवन स्मिथ की बात करें तो समझ लो इनका ना फेवरेट फॉर्मेट है, कहते हैं ओडीआई तुम कहाँ थे यार, हमें ना ओडीआई खेलने में मजा आता है। मार्नस लबुचेंज भी उसी तरह के बल्लेबाज है। अगर हम यहाँ पे ग्लेन मैक्सवेल की बात करें, मार्कस स्टोनिस की बात करें तो एज ए फिनिशर करेंगे। बाकी एलेक्स कैरी की बात करें तो काफी समझदार बैट्समैन है। तो ऑस्ट्रेलिया की जो बल्लेबाजी है ना फर्स्ट मैच में ना ये काफी ज्यादा बेहतर नजर आ रही है। और अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो ये मत समझना यार यही तो गेंदबाज टी ट्वेंटी में थे कहाँ उतना चले। तो भाई साहब टी ट्वेंटी और ओडीआई में काफ़ी ज़्यादा फर्क होता है। चाहे मिशेल स्टार्क की बात कर लो, पैट कमिंस की बात कर लो, जोश हेजलवुड की बात कर लो, जितना बड़ा फॉर्मेट होता है तो उतने ज़्यादा ना ये खतरनाक गेंदबाज बन जाते हैं। तो ये तीनों काफ़ी ज़्यादा खतरनाक गेंदबाजी करते नजर आएंगे आपको इस मैच में। और जेम्पा भी आपको ना किफ़ायती भी दिखेंगे, विकेट भी निकालेंगे। तो यहाँ पे जो ऑस्ट्रेलिया की टीम है ना ओडीआई की काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त टीम है। वहीं दोस्तों इंग्लैंड की बात करें तो जैसन रॉय के साथ फिलिप सॉल्ट ओपन करते नजर आएंगे तीसरे नंबर पर। अगर डेविड मलान फिट रहेंगे तो वो चौथे नंबर पर, जोस बटलर कप्तान पांचवें नंबर पर मोइन अली, छठवें नंबर पर सैम बिलिंग्स विकेट कीपर बल्लेबाज, सातवें नंबर पर सैम करन, आठवें नंबर पर डेविड विली, नौवें नंबर पर क्रिस वोक्स, दसवें नंबर पर क्रिस जॉर्डन और ग्यारहवें नंबर पर आदिल रशीद। तो ये हो सकती है इंग्लैंड की इस मैच के पॉसिबल Playing XI. अगर हम इनके बल्लेबाजी की बात करें, जैसन रॉय बहुत अच्छे बल्लेबाज है, लेकिन पिछले कुछ टाइम से ना इनका जो बल्ला है ना वो चल नहीं रहा। फिलिप सॉल्ट की बात करें तो भाई साहब इनको जहां भी मौका मिलता है टी ट्वेंटी ओडीआई टेस्ट में हर जगह बढ़िया बल्लेबाजी कर जाते हैं। अगर बात करें डेविड मलान की, अगर वो फिट रहते हैं तो आप सबको पता है क्या खतरनाक बल्लेबाजी करती है। बाकी जोश the boss सबको पता है बॉस ही है, मोइन अली गजब के ऑलराउंडर है। सैम करन की बात करें ये भी जबरदस्त ऑलराउंडर हैं। डेविड विली की बात करें तो ओडीआई में बढ़िया बल्लेबाजी भी करते हैं, गेंदबाजी भी बढ़िया करते हैं। और क्रिस जॉर्डन और क्रिस वोक्स जो ये गेंदबाजी है ना इनके पास वेरिएशन है, स्विंग भी कराते हैं एंड स्लोवर का भी इस्तेमाल करते हैं। आदिल रशीद की बात करें तो काफी बढ़िया लगी है। तो यहाँ पे जो इंग्लैंड की टीम है ना वो भी कह रही है कि भैया हम किसी से कम है कि हमें कम समझ रहा है, हम यहाँ पे बस ऐसे झक मराने आए हैं, हम भी मैच खेलने आए हैं और जीतने आए हैं। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें एज ए Playing XI के हिसाब से तो कहीं ना कहीं जो मामला है ना भाई साहब बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा। और अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच की परफॉर्मेंस की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया ने अपने लास्ट के सिक्स मैच में पांच मैच जीता, बस एक मैच हारा। अरे वाह ऑस्ट्रेलिया, आपने तो गर्दा उड़ा दिया। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 294, माशाअल्लाह जबरदस्त, मतलब दो सौ चौरानबे का बल्लेबाजी एवरेज कमाल का होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 5.49, ये भी बढ़िया, मतलब जो ऑस्ट्रेलिया की बल्लेबाजी है गेंदबाजी दोनों काफी बढ़िया चल रही है, तभी तो जो भी टीमें सामने आ रही हैं उसका गर्दा उड़ा दे रहे हैं। इंग्लैंड की बात करें अपने लास्ट के सिक्स मैच में तीन मैच जीता, तीन मैच हार गए। इनकी कहानी कुछ ऐसी है, एक जीतते हैं तो अगले में हार जाते हैं। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 288, दो सौ अट्ठासी रनों का है, जो कि बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 5.41, ये भी ना काफी ज्यादा बढ़िया होता था। अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो रिजल्ट में जो ऑस्ट्रेलिया है वो कह रहा है कि हम तो रिश्ते में तुम्हारे बाप लगते हैं इंग्लैंड, लेकिन बल्लेबाजी एवरेज या गेंदबाजी एवरेज की बात करें तो यहाँ पे जो मामला है ना वो बिल्कुल बराबरी का नजर आ रहा है। तो आज के मैच में क्या होगा चलो फाइनली अब हम ना यही जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर दो यार चैनल को सब्सक्राइब। आप सोच रहे हो कि मेरा क्यों करोगे, मैं कोई सेलिब्रिटी थोड़ी ना हूँ, लेकिन भाई आपके लिए ना मैं बहुत ज़्यादा मेहनत करता हूँ। जब आप चैनल को सब्सक्राइब करते हो ना तो मुझे हिम्मत मिलती है, जब मुझे हिम्मत मिलेगी तो आपका भाई आपके लिए और भी ज़्यादा मेहनत करेगा। तो प्लीज़ करोगे ना चैनल को सब्सक्राइब? हाँ प्लीज़ कर दो, वीडियो को कर दो लाइक। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियम अनुसार अगर हम इस मैच की बात करें तो भाई साहब ये जो मैच है ना वो 50-50 है, 50 ऑस्ट्रेलिया और 50 इंग्लैंड। लेकिन मैं अपनी बात करूं तो मुझे ऐसा लगता है जो आज का मैच है ना टीम ऑस्ट्रेलिया अपने नाम पे कर सकता है। According to me this match will be win team Australia. लेकिन मैं आपको ना बोलूंगा कि आप ना मेरा टेलीग्राम भी ज्वाइन कर लो, क्योंकि इस मैच की जो फाइनल prediction होगी ना मैच स्टार्ट होने के दो से तीन घंटे पहले आपको मेरे Telegram पर मिलेगी। और जिन लोगों ने Telegram ज्वाइन किया इतने फायदे में है ना कि आप सोच भी नहीं सकते। तो आप सोच रहे होगे कि ये भाई ऐसा क्या करता होगा अपने Telegram पे, तो मैं बोलूँगा कि देखो मेरी मत मानो, आपको ना डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक मिलेगी, एक बार ज्वाइन करो, दो चार पाँच मैचों में काम करना, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि फ़ायदा हो रहा है या फिर नहीं हो रहा। बस एक चीज़ का आपको ध्यान रखना है, फेक से बचना है। मेरे नाम पर बहुत ज़्यादा नकली Telegram चैनल बना लिए गए, तो इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दो यार, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो भाई साहब सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.